समय दो बज रहा है और झारखंड के गिरिडीह जिला देवरी प्रखंड के ये स्कूल, आप जो अंचल देवरी टू है, वहाँ का उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय सोनरे है। आप बताइए कि मैं अभी दो बजे हूँ, समय अभी हुआ नहीं है, तीन बजे स्कूल का टाइम है, स्कूल में ताला लटका हुआ है। जो मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ तस्वीरों के माध्यम से, आप देखिए कि स्कूल में जितने भी रूम हैं वो सारे ताले लटके हुए हैं, जो तीन बजे के बच्चे छोड़ने का टाइम था पढ़ाने का। और यहाँ बकरियां, क्या ये स्कूलों में बकरियां चरती है? पांडे जी थोड़ा दिखाने का प्रयास करें। अब देखिए यहाँ जिस जगह पे, जिस जगह पे बच्चा रहना चाहिए उस जगह पे अभी बकरियां हैं। जो समय में बच्चा को यहाँ पढ़ना चाहिए वो समय में यहाँ बकरियां हैं। मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि मध्याह्न भोजन के बाद यहाँ बच्चों को छोड़ दिया गया है और एक बजे तकरीबन, और ये देखिए अभी मैं दो बजे आया तो यहाँ ताला लटका हुआ है। पूरा का पूरा रूम में आप देख सकते हैं, तस्वीरों के माध्यम से मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ कि ये रूम में जो ताला लटका हुआ है और कार्यालय, ये कार्यालय देखिए, कार्यालय में भी ताला लटका हुआ है। मैं पूछना चाहता हूँ, क्या झारखंड की दशा और दिशा इस तरह से बदलेगा? झारखंड की तस्वीर इस तरह से बदलेगी? झारखंड की जो तकदीर है, क्या इस तरह से स्कूल में ताला अगर लटका हुआ रहेगा तो ये ग्रामीण क्षेत्र के जो भोले भाले जनता है उन, उनके बच्चे पढ़ पाएंगे और यहाँ क्या ये गांव डेवलप हो पाएगा? ये स्कूल इसलिए दिया गया है कि यहाँ के जो बच्चे हैं, यहाँ के गांव में जो है विकास हो, शिक्षा का स्तर बढ़े, ना कि मास्टर सिर्फ पैसा के लिए हाजिरी बनाए, मध्याह्न भोजन कराए और ताला लटका दे दो बजे के एक बजे के बाद। मैं आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाने का प्रयास कर रहा हूं, लेकिन मैं यहाँ पब्लिक जुटी हुई है, इनसे भी जानने का प्रयास करता हूं कि यह स्कूल कब कैसे बंद हुआ है। ये जो है, क्या नाम हुआ आपका?
कल हाँ।
यहाँ के ग्रामीण हैं आप। ये बताइए, ये जो सोनरे का स्कूल अभी कितना बज रहा है?
दो बजता होगा।
दो बज रहा है, तो स्कूल बंद तीन बजे होना है, तो अभी बंद कैसे हो गया?
हाँ। बंद कर दिया मास्टर लोग।
पढ़ाता है बच्चे को?
बच्चा पढ़ता कहीं पढ़ता नहीं पढ़ता।
जी सर।
कितना बच्चा रहता है यहाँ? चाचा कितना बच्चा रहता है यहाँ?
सुनिए सुनिए। हाँ ठीक है। और स्कूल आप आप जांच करने आए हैं तो क्या बजे बंद होना चाहिए?
हाँ, तीन बजे।
तीन बजे?
हाँ
एक बजे का टाइम है।
हाँ
खाना पीना जबकि बच्चा जो पढ़ता है तो एक बजे का टाइम दिया है।
हाँ, एक बजे मैंने छुट्टी कर देता है
हाँ खिया के।
खिला के।
हाँ खिला।
कितना बच्चा पढ़ता है यहाँ?
यहाँ में साठ सत्तर।
साठ सत्तर को पढ़ता है, लेकिन एक बजे खिला पिला के अध्यक्ष के हैं यहाँ के।
जरूर। हाँ। या तो है राजू ठाकुर।
चलिए और लोगों से हम जानने का प्रयास करते हैं। यहाँ कुछ माताएं हैं, इनसे भी हम जानने का प्रयास करेंगे कि आ, माता जी थोड़ा देखिए, नुकाइएगा नहीं, आप लोग के लिए हम लोग हैं। तो हनी बच्चा यहाँ पढ़ो, क्या बजे से क्या बजे पढ़ो?
हाँ पढ़ो। कै बजे पढ़ै मने वएह नओ बजे मास्टर अबै तऽ दू बजे मने पढ़ै खिया पिया के पढ़ लिख के एक बजे खाना खिया देलकै, दू बजे छुट्टी करि देलकै।
मैंने एक बजे खाना खिला के दो बजे छुट्टी दे दो। एक बजे खाना, अरे देखिए देखिए बड़ा अच्छा वीडियो ले रही है। इधर आओ बेटा, इधर रुक रुक भाग, अरे आओ तो सही। ये मेरी फैन है और ये देखिए मेरा वीडियो बना रही है। आ, <laughs> बहुत अच्छा, बहुत सुंदर है। कहाँ पढ़ती है? यही स्कूल में? आ?
इसी स्कूल में पढ़ती है। पांडे जी थोड़ा इधर आइए।
यही
ना ना ना, चालू रखिए। ये आपको के वीडियो बनाने बोले?
सुनिए ना आपको यहाँ वीडियो बन रहा है।
कौन के बनाने बोले?
सुन लीजिए आप ये वीडियो बन रहा
के बनाने बोले?
है ना?
वो बैठा है वो।
बैठा है वो कौन? वीडियो बनाने बोले मेरा?
है।
क्या बोले?
वीडियो बना के ला।
वीडियो बना के लाओ। अच्छा ठीक है, हम वीडियो बना के देंगे। कहाँ पढ़ती है ये स्कूल में? कितना बजे छुट्टी हुआ?
दो बजे।
दो बजे छुट्टी हो गया।
है।
मास्टर आज पढ़ाए?
हाँ।
क्या क्या पढ़ाए?
सब कुछ।
सब कुछ मैंने क्या क्या
क्या खा सकते
का का पढ़ाए? दुक्का पहाड़ा पढ़ी?
हाँ।
पढ़ के बताना।
नहीं पढ़ेंगे।
नहीं पढ़ेगी। तो देखिए जनता का भी आपने राय जाना कि ये स्कूल जो है दो बजे बंद हो गई है। तो आप कमेंट करके बताइएगा क्या इस तरह से हमारे झारखंड का दशा और दिशा बदलेगा जब यहाँ के शिक्षक जो मोटी मोटी सैलरी लेते हैं और मोटी मोटी सैलरी लेने के एवज में उन्हें नौ बजे से तीन बजे तक पढ़ाने का जो समय सीमा दिया गया है वो समय सीमा पे ना रहना, अपने पोषक क्षेत्र के बच्चों को जागरूक नहीं करना, स्कूलों में ना पढ़ाना, क्या इस तरह से हमारे झारखंड का दशा और दिशा बदलेगा? आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जोहार।
सुनिए आपका क्या?